हेलो एन वेलकम टू देवजू क्लासेस आप सभी का आपका आपना यूटूब चैनल देवजू क्लासेस में स्वागत है बूर्ड का एक्जाम आपका चल रहा है और आपने सोसल साइंस का पेपर भी दिया I hope कि आपका एक्जाम अच्छा जा रहा होगा सुलला तारीक को आपका मैट्स का पेपर होने वाला है तो उसी को ध्यान में रखते हुए हम आपके लिए एक पूरा सेट important questions का सेट लेकर के उपस्थित हुए हैं अगर आप इस चैनल पे नए है तो आप इस चैनल को जरू सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को प्रेश कर ले आंसर की भी आपका इस पे उपलब्ध मिलेगा और साथ ही साथ आने वाले जो exams हैं उनके भी important questions यहां से provide किये जाएंगे ठीक है हमारा जो चैनल है वो आप दोनों medium के बच्चों के लिए बहुत ही लाबदायाक है वो चैनल है इंगलिस मिडियम से हो तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं आज के विडियो को आज मैस में जो questions आएंगे हैं आप एक state को हमने ले रखा है और इस state के माद्याम से हम उसके आस पास के जितने भी questions उससे बन सकते हैं उसको भी हम लोग देखेंगे चलिए शुरू करते हैं चलिए पहला चीश हम आपको बता दें यहाँ पर जैक लिखा हुआ है इसका मतलब यह कता ही नहीं है कि यह जैक का question paper है clear है यह important questions को लिया गया है viral लिखने का मतलब यह नहीं है कि आपके exam में जो प्रशन आने वाले है यही है हाँ लेकिन यह उतना ही सत्य है कि इससे बाहर भी प्रशन नहीं रहेंगे यह same pattern रहेगा same हो सकता है 140 के जगा पर दूसरा question दे दे लेकिन pattern यही रहेगा और कैसे बनेगा यह सारा हम देखेंग अगर आप पूरे वीडियो को देख लेंगे तो I hope कि आप बहुत ही अच्छा exam में करके आएंगे है ना इसका जो तीन marks का और पांच marks का होगा वह उसमें से आपका mostly questions exams में हूँ बहू रहेंगे है ना चलिए देखते हम लोग पहले MCQ को निम्ण में 140 का भाज गुनन खंड में गुनन फल कौन है ठीक है इसके लिए आपको क्या करना है आपको गुनन खंड करने की जुरत नहीं है आप क्या करेंगे सीधा आप multiply करके देखेंगे किसका रहा जैसे यहां दू गुने तीन गुने पांच गुने साथ दू तीज चो चो पचे तीस तीस सत्ते दूसों यह आ रहा है दूसों दस ठीक है चलिए तो दूसों दस तो आंसर नहीं होगा आपका चाहिए कितना है 140 चलिए दूसरा देखिए ऑप्सन भी दू दूनी के चार पचे बीस सत्ते 140 गुना करने पर कितना रहा है 140 इसका सही आंसर क्या हो जागा 140 का ऑप्सन नंबर बी यानि दू गुने दू गुने पाच गुने साथ ठीक है चलिए नेक्स कोशन यानि इसमें आप अभाजी गुननखंडो का गुननफल पूछ रहा है तो आपको केवल क्या करना है आपको केवल गुना करके देख लेना है ठीक है कितना आ रहा है चलिए नेक्स कोशन देखिए 17 पहले ककट रहा है कि नहीं अगर ये आपस में कट रहा है तो इसको काटई ए थे अब जब नहीं कट रहा है आई बास सवेच में जब यह नहीं कट रहा है कि ज नहीं है उसके बाद आप दूसरा इस्टेप देखेंगे दूसरा इस्टेप क्या देखेंगे आप अब यहां से दूसरा इस्टेप के लिए आप दो काम कर सकते हैं क्या क्या काम कर सकते हैं पहला आप काम कर सकते हैं आठ को देखिए कि आठ किस से विभाजित हो रहा है ठीक ह चलिए तो आठ देखिए किस से विभाजित हो रहा है तो अब किस से विभाजित होने का मतलब क्या है कि ये दो से कट रहा है की नहीं तीन से कट रहा है की नहीं अगर ये दो और पांच के अलावा अगर ये तीन से कट जाए क्लिर है अगर तीन से कट जाए असन्त है अगर यह 3 से और 7 से कट जाए तो यह समझे है कि असन्त है उसके अलाबा थो से कटे और 5 से कटे ना तो वो क्या हो जाएगा सांथ हो जाएगा चलिए जैसे हम करके देखते हैं जैसे यहाँ पर करके देखते हैं कि यह आठ जो है दू से कटेगा तो कितना हो गया चार फिर चार किसे कटेगा दू से फिर दू किसे कटेगा दू से ही कट जाएगा एक पूरा पूरा कट गया दो से ही केवल यानि दो के अलावा यानि तीन और साथ से ये आठ नहीं कट रहा है अगर तीन और साथ से कट तो ये असांत हो जाता और तीन और साथ से नहीं कट रहा है तो इसका मतलब है ये सांत है ठीक है यानि दो से ये पूरा पूरा कट जा रहा ह चलिए और हम लोग देख लेते हैं थोड़ा जैसे माल लीजे 21 बटे 7 या 21 बटे 15 अब देखिए 21 बटे 15 करना तो आपको पहला हम ने क्या कहा कि पहले देखिए कि काट ये इसको कट रहा है कि नहीं तो 3 सते 21 तीन पचे 15 कट गया अब 7 बटे 5 तो नहीं कटेगा सबसे लोवेस्ट यही मिलेगा आपको अब नीचे वाला देखिए पांच अगर ये तीन और साथ से कटता तो आसांत है इसके अलाव अगर दूसरे और पांच से क्यों कट रहा तो ये क्या है अज़े तो पांच किससे कटेगा क्यों पांच से कटेगा एक बार में इसका मतलब क्या है ये सांथ है क्लियर है अब देखिए दूसरा कोशन और देख लीजिए जैसे माल लीजिए 24 बटा 21, 24 बटा 21 अब ये देखिए कि पहले कट रहा है कि नहीं तो काट लीजिए 24, तीन सत्य 21 तो कितना आया आठ बटे 7 अब नीचे देखिए ये 7 है क्या है साथ है अब ये 7 जो है वो आपका किस से कट रहा है दो से कट रहा है नहीं, पांस से कट रहा है, नहीं, किसे कट रहा है, किवल साथ से कटेगा, तो हमने क्या कहा, तीन और साथ से कटेगा, तो वो क्या होगा, असांत होगा, तो ये क्या हो जाएगा, असांत हो जाएगा, क्लियर है, क्या हो जाएगा, असांत हो जाएगा, I hope कि आप आराम से चे हुआ हैं दस्मलों बैठे गा आठे कम आठ कि है कि दो हुआ है फिर जीरो आठ एख प्र चार जीरो आठ पच्छे चालीज तो क्या हो गया पूरा पुरा कट गया जब कट जाएगा तो क्या होगा असांट क्लियर है अब आप आई होब कि अब आपको कोई डाउट नहीं होगा चलिए नेक्ट कोशन देखिए कोशन नमबर तीन देखिए य बराबर पी एक्स का ग्राफ दिया गया है चलिए आप एक चीज़ हमेंसा ध्यान अगर य बराबर पी एक्स दिया हुआ तो इसको आपको क्या देखना है कि एक्स अक्ष को यह कितना बार काटा है अगर एक्स बराबर पी दिया इसका मतलब है कि य अक्ष को कितना बार काटा है यह य अक्ष है इसको कितना बार काटा है लेकिन आपके एक्जाम में क्या आए अब कुश्शन में क्या है है कि wa ale बहुत अब देखिए कि एक सक्ष को कितना बार उना काटा एक बार उना काटा ना कि कि एक सक्ष है अगर हम पूछेंगे कि इसका क्या होगी इसका कमेंट सेक्ष में आप naw ? क्लीयर दूसरा उसका क्या होगी इसका क्या होगी ॐ एक सक्ष को एक भी बार नहीं काट इसका आप कमेंट सेक्शन में आंसर बताईए ठीक है चलिए नेक्ट कोश्चन देखिए कोश्चन नमबर चार कोश्चन नमबर चार चलिए थोड़ा बड़ा कर देते हैं चलिए कोश्चन नमबर चार देखिए द्विघात बहुपद एक सिस्क्वाइर प्लस साथ एक्स प्लस टेन के सुन्नेको का योग क्या है इसके सुन्नेको का योग क्या है सुन्नेको का योग क्या है तो सुन्नेको का योग क्या होता है अलफा प्लस बीटा अब इसमें देखिए एक सिस्क्वाइर प्लस सेबन एक्स प्लस टेन है अब इसमें एकी वैलू क्या है वन एकी वैलू जो एक सिस्क्वाइर का गुनांग है एक सिस्क्वाइर के साथ अब सुन्यकों का योग पूछेगा तो योग पूछेगा तो B बटा A माइनस यानि साइन्स चेंज करके तो अलफा पलस बीटा जो होता है वो होता है सुन्यकों का योग जो होता है माइनस B बटा A होता है तो यानि B का वैलू क्या हो जाएगा 7 तो माइनस 7 बटा A का वैलू क्या है 1 तो यानि माइनस 7 बटा A आप यही ध्यान में रखिए कि X का जो गुनांख है बटा जो X स्कुायर का गुनांख है और चिन्ह बदल दीजे योग पुछेगा तब अगर गुननफल पुछता क्या पुछता गुननफल यानि अलफा गुने बीटा यानि गुननफल पुछता तो क्या हो जाता C बटा A C मतलब जो कॉंस्टेंट है यानि 10 उसका बिना साइन्स चेंज किये तो 10 बटा यहां X स्कुायर का गुनांख कितना है एक 10 बटा एक यानि कितना हो जाएगा 10 तो अगर योग पुछेगा तो इस तरह से और गुननफल पुछेगा तो इस तरह से ठीक है अगर हम सीधा पुछे कि बताईए 2X स्कुायर माइनस 3X माइनस 5 बराबर 0 इसमें सुने को का योग कितना होगा तो यह आजाएगा नीचे तो योग कितना हो जाएगा तीन बटा दू अब इसका गुननफल पुछेगा तो गुननफल पुछेगा तो एक जो कॉंस्टेंट है वो कितना है माइनस 5 बिना साइन चेंज किये तो माइनस 5 हो गया अब एक स्कार का गुनना कितना है दो तो यहाँ क्या हो जाएगा माइनस 5 बटा 2 चलिए नेक्ष देखिए कोस्चन नमबर 5 देखिए समीकरण निकाए A1X B1Y प्लस C1 बराबर 0 A2X प्लस B2Y प्लस C2 बराबर 0 का अधुईतिय हल होगा चलिए अधुईतिय हल होगा हम लोग तीनों रिवाइज कर लेते हैं क्या क्या देख लिए यहाँ देख लीजिए पहले अगर A1 बटा A2 not equals to B1 बटा B2 अगर नहीं है not equals to C1 बटा C2 तीनों बराबर नहीं है तो यह क्या होगा प्रतिछेदी आपने पढ़ा है क्यवल हम इसमें क्यवल रिवाइज करते चल रहे है प्रतिछेदी अब प्रतिछेदीत होगा यानि प्रतिछेदीत अगर होगा तो इसका कितना हल होगा तो एक हल होगा कितना हल होगा एक हल होगा अब एक हल का मतलब डहल होता है इसको हिंदी में बोलते हैं अद्वीतिय हल भी बोलते हैं क्या बोलते हैं इसको अद्वीतिय हल ठीक हैं इंगलेस में क्या हो जाएगा intersecting intersecting one solution only one solution only one solution या फिर unique solution या फिर unique solution clear है unique solution clear है कब जब a1 by a2 not equals to b1 by b2 not equals to c1 by c2 है तब अच्छे अगर एक condition ये हुआ दूसरा condition क्या कह रहा है कि अगर a1 by a1 by a2 बराबर b1 by b2 बराबर c1 by c2 अगर तीनो बराबर है तीनो जब बराबर है तो ये हो जाएगा संपाती क्या हो जाएगा संपाती तीनो बराबर है तो क्या होगा संपाती और जब संपाती होगा तो इसके कितने हल होंगे अनेक हल होंगे कितने हल होंगे अनेखल होंगे, clear है, चलिए, संपाती है तो अनेखल होंगे, तीसरा है condition कि a1 by a2 ये बराबर है b1 by b2 और not equals to c1 by c2, यानि c1 by c2 के बराबर नहीं है, तो ये हो जाएगा समानतर, ग्राफ कैसा होगा इसका समानतर, यानि parallel, ये क्या है, collinear, many solution, अब यहाँ समानतर, समानतर है यानि parallel, अब parallel होगा इसका no solution, यानि कोई हल नहीं, no solution, यानि कोई हल नहीं, कोई हल नहीं, क्लियर है, इसका कोई हल नहीं होगा कब, जब a1 by a2, b1 by b2 के बराबर तो होगा, लेकिन c1 by c2 के बराबर नहीं होगा, तब समानतर होगा, और समानतर का कोई हल नहीं होता है, ठीक है, आई बासमज में, चलिये, तो ये, जब कोई ना कोई हल होगा, तो उसको बोलते हैं संगत, क्या बोलते हैं, संगत, यानि ये भी संगत है, ये भी संगत है, और ये संगत नहीं है, ठीक है consistent consistent यह inconsistent यह inconsistent है यानि कोई संगत नहीं है clear है चलिए तो इतना तक clear है तो अब हम लोग questions को solve करते हैं क्या है question देखिए अदीतिय हल होगा अदीतिय हल मतलब एक solution यानि a1 by a2 not equals to b1 by b2 तो यह हो जाएगा answer option number c will be the right answer को equal नहीं चलिए आगे देखिए यदि रैखिक समी करनों का एक यूग में संगत है क्या है संगत है अभी हमने आपको पताया अगर संगत है तो संगत कब होगा या तो दीत होगा या तो संपाति होगा ठीक है और अशंगत कब होगा जब समानतर होगा ठीक है , तो इसका तो इसका another test हो जाईगा प्रतिछेदित या फिर संपाति यदि रैखिक समिकरनों का यह क्योगम संगत है संगत का मतलब pansisटेंट है तो वो क्या होगा या तो intersecting होगा या तो collinear होगा ठीक है दोनों में से कोई भी हो सकता है लेकिन अगर inconsistent है क्या है inconsistent inconsistent का मतलब है कि वो क्या होगा समांतर होगा या parallel होगा क्या होगा समांतर या या फिर parallel प्लियर है चलिए आगे चलते हैं question number 7 समीकरण 2x-y बराबर 5 और 3x-2y बराबर 4 का हल क्या होगा बिलोपन विधी देखिए क्या देखिए बिलोपन विधी से आप देखिए या फिर सारे जो दिये हुए हैं इसका हल इसमें बैठा करके देखिए तो सबसे पहले हम लोग बिलोपन विधी आपने पढ़ा है उससे देख लेते हैं क्या है 2x-y बराबर 5 और नीचे क्या है 3 3x प्लस 2y बरावर 4 यहाँ पर 2y यहाँ पर 1y तो इसको क्या कर दें? दो से गुना कर दीजिए तो क्या हो जाएगा? यहाँ पर 2x माइनस 2y बरावर 2 पज़े 10 और नीचे क्या हो जाएगा? 3x प्लस 2y बरावर 4 अब यहाँ पर माइनस कीजिए माइनस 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 यह 2X माइनस 3X क्या हो जाएगा माइनस X है ना एक मिनट एक मिनट यहाँ पर माइनस करने की जूरत नहीं है क्यों क्योंकि यहाँ पर एक प्लस में है यह एक माइनस में है और एक प्लस में है आड़ कर दीजिए यह कैंसिल आउट हो जाएगा तीन अदू कितना हो जाएगा पांच एक्स और दस और चार कितना हो जाएगा कि चूदह ठीक है कि इस बराबर कितना हो जाएगा एक अच्छे देखिए एक मिनुट एक मिनुट आप देख लिज्ये यहां पर टू से जब मल्टिपलाई हुआ जाएगा टू टू जाएग यह क्या हो गया हो जाएगा टू एक्स क्या हो जाएगा त्होत देखिए हो जाएगा 14 थो एकोड़ाबर कितना हो जाएगा 14 बटे 7 कि सात दुनेन के चोड़ाबर लिए 2 एक पराबर 2 पहले थो हट manipul चरूंपे चरिंगा तो अब एक सब्सक्राइब 2 का मान क्या करेंगे किसी भी एक में पूट करके देख लेते हैं जैसे मान लिए पहले बाले में पूट करते हैं तो क्या हो जाएगा x के जगाँ पर यहाँ तो दू दू नी के दू दू नी के 4 माइनस y बराबर 5 यानि माइनस y बराबर क्या हो जाएगा 5 माइनस 4 यानि minus y बराबर हो गया 1 यानि y बराबर हो गया minus 1 यह वाला sign उधर चला जाएगा y बराबर कितना हो जाएगा minus 1 तो x का मान 2 और y का मान minus 1 ठीक है तो या तो आप बिलोपन विधी से बनाईएगा या तो आप सीधे put करके देखिएगा ठीक है सीधे कैसे put करके देखना है पहला क्या है equation 2x minus y बराबर 5 क्या है 2x minus 2x minus y बराबर 5 अब देखिए x बराबर क्या है 2x के जगापर 2 पूट किजिए तो दूदुनी के दूदुनी के 4 और y के जगापर minus 1 तो 4 minus minus 1 तो यह कितना जाएगा 4 plus 1 यानि 5 तो 5 बराबर 5 यानि हमारे यह सही यह दूदु काम कर रहा है तो x के जगापर 2 होगा अब चलिए अब y अब इस equation में देखिए 3x plus 2y 3x plus 2y बराबर 4 यानि यह x बराबर 2 और y बराबर minus 1 यह तो इस equation में काम किया अब इस equation में भी पूट करके देखते हैं तो 3 दूदुनी के 6x ठीक है plus 2 गुने y के जगापर कितना हो जाएगा minus 1 तो अब x के जगापर कितना है 2 तो गुने 2 यानि 6 दूदुनी 12 minus 1 minute अब यहां पर क्या है जैसे यहां पर 3x है न तो 3x है तो x के जगापर क्या पूट करें 2 तो तीन दूदुनी के 6 plus 2 into y के जगापर क्या पूट किये minus 1 फिर 6 plus plus minus क्या हो जाएगा minus 6 minus 2 यानि 6 minus 2 कितना हो गया 4 तो 4 बराबर क्या हो गया 4 ठीक है 4 बराबर 4 यानि ये भी इस पर भी बैठ रहा है ये और पहला वाला equation में भी बैठ रहा है तो जब दोनों पर बैठ रहा है तो x का value क्या हो जाएगा 2 और y का value minus 1 ठीक है अगर हम उसके अलावा अगर हम माल लिजए कि ये equation x बराबर 3 y बराबर 0 देखते हैं तो जब ये equation देख लेते हैं पहला इस पर बैठा करके 2 x minus y बराबर 5 अब x बराबर 3 यानि दू ती यह चोव माइनस वाई के जब पर 0 तो 6 minus 0 कितना हो जागा पांच आया नहीं आया तो इसका मतलब है कि ये equation और ये answer नहीं होगा ठीक है तो इसी तरह से हम क्या करेंगे बैठा करके देख लेंगे कि कौन सा बैठ रहा है कौन सा उस पर बैठ रहा है अदरवाइज आपके पास विलोपन बिधी है है आपके पास तीन और बिधियां है विलोपन बिधी है प्रतियस्थापन बिधी है तो जिस बिधी से आपको बनाना है आप उससे बना करके x और y का मान निकाल सकते है ठीक है या फिर आप सीधे पूट कर सकते है इसमें ठीक है चलिए next question देखिए समीकरन निकाय 2x plus y minus 6 बराबर 0 और 2x minus ky minus 2 बराबर 0 का अदितिये हल का मतलब होता है a1 बटा a2 not equals to b1 बटा b2 कोई भीमान पूछे आपको s नहीं करना है ठीक है कोई भीमान पूछ रहा है तो आपको a1 by a2 और b1 by b2 लिख देना है ठीक है अब अदितिये हल पूछ रहा है तो not equals to लगा देना है और अगर मान लो उसके अलावा अ कोई हल नहीं या अनेक हल ठीक है अनेक हल ये दोनों में से अगर कोई भी पूछता तो क्या हो जाता है एवन बटा एटू बराबर बीवन बटा बीटू प्लियर है तब ये हो जाता है ठीक है अब इसमें देखिए अनेक है क्लियर है प्लियर है अब माइनस ये इससे मुल्टिप्लाई ये इससे मुल्टिप्लाई तो minus 2K is equal to क्या हो जाएगा 2 ठीक है तो K अभी यहाँ पर not equal to है K not equal to क्या हो जाएगा 2 by 2 अभी यह इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा 2 by 2 तो 1 हो जाएगा minus का sign तो है ही यहाँ पर ठीक है तो K not equal to क्या हो जाएगा minus 1 K not equal to minus 1 clear है k का value क्या हो जाएगा minus 1 नहीं हुआ इसका मतलब क्या है कि यहां ये दोने equation में k का value minus 1 नहीं हो सकता उसके अलावा कुछ भी हो सकता है लेकिन minus 1 नहीं होगा ठीक है किसके लिए अदित्य हल के लिए क्लियर है चलिए question number 9 देखिए name में से कौन दिघाज समीकरन है कौन इसमें दिघाज समीकरन है तो या तो आप solve करके देखिए नहीं तो दूसरा क्या है आप सबसे आसान ये क्या है optional है तो आप mcq है multiple choice question है तो अगर multiple choice question है यहाँ पे एक marks में आपको केवल देखना है कि ABCD option में से कौन सा सही है तो आप option वाले question में पूरा बनाने की जुरत आपको नहीं है तो इसके लिए क्या है sort में अगर केवल square है square है न सब यहाँ पे square है ठीक है maximum क्या है square है तो जितना भी संख्या है उसको गयब कर दीजिए यानि x plus 1 का square बराबर 2 x minus 3 है ठीक है अब यहाँ पे क्या करिए सब संख्या को हटाइए यह plus 1 को हटाइए और यह minus 3 को हटाइए जो किस में है plus या minus में है बाकि जो multiply में इसको छोड़ देंगे तो यहाँ क्या बचेगा x square क्या बचेगा x square बराबर 2 x क्लियर है तो जब x square बच गया x square जब बचा तो वो द्विघास समिकरन है अगर x square नहीं बसता इधर भी x square x square कट जाता तब द्विघास समिकरन नहीं होता ठीक है या x square के अलावा क्या होता अगर x square के अलावा x cube रहता तब भी नहीं होता clear है तो यह क्या होगा द्विघास समिकरन है ठीक है चलिए अब हम लोग दूसरा option देखते है इसका दूसरा option इसका देखेंगे दूसरा option क्या है x plus 2 x plus 2 का cube बराबर 2x x square minus 1 ठीक है clear है अब देखिए इधर भी cube है और इधर भी cube आ रहा है तो क्या करिए संख्या को हटाइए प्लस 2 को हटाइए प्लस 2 इधर हट जाएगा इधर minus 1 हट जाएगा तो अब इधर क्या हो जाएगा x cube बराबर 2x cube ठीक है x cube बराबर 2x cube अब देखिए x plus 2 का cube है तो इसमें तो x square आएगा ही आएगा clear है ना सब्सक्राइब है इस में डिक्सक्राइब नहीं होगा क्यों पचा तो यहां पे एक स्क्राइब नहीं कि एक स्क्यू रहा हो जाएगा ना एक स्क्राइब बच जाएगा इधर माइनस हो जाएगा तो x q जब बचेगा तो यह क्या हो जाएगा दिगाद समीकरण नहीं होगा दिगाद समीकरण नहीं होगा clear है चलिए तीसरा देखिए option c देखिए तो इसमें कोई टेंसर नहीं है x square 3x plus 1 बराबर x4 qa cărण संख्या को ळटा दिजह्यां इसमें सुचाहीं यह ज़ए घ्रावर x qaew vr3x कर जाएगा रा नहीं किया तो होगा दिखाज समीकरण नहीं होगा ठीक है अगर एक सिस्कार बचता तो दिखाज समीकरण होता जैसे यहां पच्छा तो क्या हो जागा केवल ऑप्शन ए जो होगा वही सही होगा ठीक है क्यू बोला में हम कहेंगे कि एक बार आप पूरा इसको सॉल्व करके देख लीजिए प्लास 3AB स्कार 3A का वेलु क्या है एक एक का वेलु एक और बिका वेलु टू का इसकोर बराबर 2x into 2x square तो क्या होज़ागा गए 2x q 2x q और minus में multiply कीज़ेगा तो minus 2x तो है रहा that implies x q plus 8 plus 6x square plus 2 2 जा 4 यानि दुदुनी के 4 ती हाई 12x बराबर 2x q minus 2x clear है अब यहाँ पे 2x q है 2x q है और यहाँ पे 1x q है तो 1x q बचेगा ना यह x q उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा 6x square plus 8 plus 12x बराबर 2x q minus x q तो कितना हो जाएगा x q x q है ना minus 2x अब x q जब बच गया x q जैसे ही बचा तो यह क्या हो जाएगा x q जैसे ही बचा तो यह त्रिघात हो जाएगा त्रिघात नहीं होगा clear है चलिए तो इसका सही अंसर क्या हो जाएगा option नंबर इसका इसका सही अंसर क्या हो जाएगा option नंबर ए चलिए next question देखिए दिघात समिकरण 2x square minus 5x plus 3 बराबर 0 के मूलों की प्रकृति क्या होगी तो मूल की प्रकृति के लिए क्या देखना है पहले विविक्त कर निकालना है अगर condition देखिए अगर d का मान 0 से बड़ा 0 से बड़ा in the sense की plus में आए संख्या एक दू तीन या कुछ भी जो प्लस में आए ठीक है रूट में रहे चाह किसी में रहे लेकिन प्लस में रहे तो प्लस में रहेगा तो वास्त्विक क्या होगा वास्त्विक होगा वास्त्विक एवं असमान मूल क्या होगा अस्तित्तों में होगा असमान असमान यानी भिन्य भिन्य भी लिखा हुआ रहेगा तब भी सेम कब जब डी का मान जीरो से बड़ा है तब अगर डी बराबर जीरो होगा तो वास्त्विक होगा वास्तिक होगा एवं बराबर होगा वास्तिक एवं बराबर ठीक है अगर डी कामान लेस देन जीरो होगा तो क्या हो जाएगा कालपनिक क्या हो जाएगा कालपनिक ठीक है यह एक चीज़ क्लियर है अब चलिए दूसरा चीज़ देखिए दूसरा चीज़ यह देखना है कि अब डी निकलेगा कैसे चलिए तो डी के लिए देखिए कोश्चन यहाँ पर क्या है 2x square minus 5x plus 3 चलिए इसको छोटा कर देते हैं 2x square minus 5x plus 3 बराबर 0 ठीक है अब यहाँ पर a की value क्या है 2 a की value 2 b की value क्या है minus 5 और c की value क्या है ठीक है अब d बराबर क्या होता है b square minus 4ac b square यानि minus 5 का square तो 5 का square कितना हो जागा 25 minus 4 a का value कितना है 2 और c का value कितना है 3 ठीक है तो 25 minus 4 दूनी की आठ तरीके 24 तो 25 में से 24 जागा तो कितना हो जागा एक तो 1 जो है वो क्या है d greater than 0 हुआ यानि एक एक जो है वो 0 से बड़ा है तो एक 0 से जैसी बड़ा हुआ तो क्या हो जाएगा वास्त वीक हमने क्या बताया तो दो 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 दी जैसे ही 0 से बड़ा होगा तो क्या हो जाएगा वास्त वीकेवम असमान भीन ठीक है तो इसका सही अंसर क्या हो जाएगा वास्त वीकेवम असमान ओप्सन नमबर बी ठीक है क्या हो जाएगा ओप्सन नमबर बी क्लियर है वास्त वीकेवम असमान चलिए तो इसका अंसर option number B, बास्तु के वंब असमान, चलिए, आगे बढ़ते हैं, question number 11 देखते हैं, क्या कह रहा है, यह दिघास समीकरण का मूल समान हो, तो के का मान बताईए, तो मूल समान हमने क्या बताया, D बास्तु के वंब बराबर कब होगा, बास्तु के वंब बराबर कब होगा, जब D बराबर क्या होगा, 0, तो D की वैलू क्या हो जाएगा, B स्कॉाइर माइनस 4AC, B स्कॉाइर माइनस 4AC बराबर 0, यानि B स्कॉाइर बराबर क्या हो जाएगा, 4AC, अब B की वैलू क्या है, k x का जो है गुना कोई न है तो k square बराबर क्या हो जाएगा 4 गुने a का मान कितना है 2 और c का मान कितना है 3 तो 4 दुने का 8 तरीके 24 k square बराबर 24 clear है तो अब k square बराबर कितना हो जाएगा 24 तो k बराबर क्या हो जाएगा plus minus दोनों होगा मैं आप सुले प्लас मानस है नहीं तो इसलेग प्लस मानस पर आपको नहीं जाना है रूट चोवीश जोवीश 24 को फैक्ट राइस करो थो ऐसे 12 हे बार अब बू से बार ते दू चुकिर बार रूट तो दू शक्तियाई यह फिर आप देखिएगा कि किसको इस्कुआयर करने पर 24 है तो दु है दु है दु रूट छोई है तो दु दुनी के चार और चुख 24 है ना रूट का तो रूट हटेगा और संख्या है तो उसका इस्कुआयर होगा अगर हम square करें इसका square करके देखें दू रूट तीन का तो दू का square कितना हो जागा चार और रूट तीन का तीन तो चार तीन यहीं बारा क्यों आ रहा है ठीक है तो ऐसे भी हम लोग चेक कर सकते हैं ठीक है चलिए तो आप इसको देख लीजे एक बर चलिए question number 12 देखिए समांतर स्रेणी एपी है ना सारवंतर सारवंतर क्या होगा जो पहली संख्या होती है वो प्रथम पद होती है क्या होती है प्रथम पद तो प्रथम पद इसका क्या हो जाएगा तीन प्रथम पद सारवंतर क्या होगा दूसरा पद में से पहला पद घटाईए, दूसरा में से पहला यह ध्यान में रखना है, पहला से दूसरा नहीं घटाना है, छोटा बड़ा कोई हो उससे कोई मतलब नहीं है, तो दूसरा से क्या होगा, पहला, सारवंतर D निकालना है, तो D बराबर क्या हो जाएगा, 1-3, 1-3 कितना ह हो जाएगा minus 2 1-3 कितना हो जाएगा minus 2 तो इसका सही अंसर क्या हो जाएगा minus 2 इसका सही अंसर हो गया minus 2 clear है चलिए आगे देखिए next question देखिए एपी minus 3 minus 1 बटे 2 का एगर हमापद कितना पद कह रहा है एगर हमापद जैसे ही कहे तो आपको निकालना क्या है एगर हमापद जैसे ही कहे चलिए next question हम देख रहे हैं जैसे ही एगर हमापद कहे clear है तो आपको निकालना है a plus 10d a plus 10d ठीक है जितना 11 अगर है तो 10d 25 कहता तो 24d एक कम क्यों a plus n minus 1 into d फर्मूला होता है चलिए तो आपको एगर हमापद निकालना है तो a plus 10d अब a का मान कितना है इसमें minus 3 तो a के जगा पर क्या हो जाएगा minus 3 दस गुने दस गुने डी की वैलू कितनी होगी डी का वैलू क्या हो जाएगा minus 1 बटे दू minus 1 बटे दू minus minus 3 यानि दूसर का में से पहल का घटाएंगे तो minus 1 बटे दू plus क्या हो जाएगा तो कितना हो जाएगा पांच बटे दू पच्छे दस तो minus 3 प्लस 25 अब 25 में से तीन जाएगा तो कितना हो जाएगा कितना हो जाएगा दूसर क्या हो जाएगा बटे टूसर नमबर 2 22 क्लियर ना अगर इसका 20 नमडर प हूं पुछता अगर अगो इसका 20 संब्रीत क्या होते हैं आप याद रखिएगा सरवांगस आपको पढढ़ना नहीं है तो आप याद रखिका चवांग सेदू तो सीधा याद रखिए सम्रूप, सभी ब्रीत सम्रूप, सभी वर्ग सम्रूप, सभी संभाहुत्रिभूज सम्रूप, ये तीन चीज पूछे जाएगा, ब्रीत पूछा जाएगा तो सम्रूप, वर्ग पूछा जाएगा तो सम्रूप, अगर संभाहुत्रिभूज पूछा तो यहां पर दिखरा होगा कूशन यहां पर क्या है डेढ का कितना गुना तीन है तो देढ का दूगना तीन है तो एक का दूगना तीन है गुना कितना हो जाएगा दू ठीक है दू आपका एंसर हो जाएगा क्लियर है ना बस यहीं आपको देखना है कितना गुना है ठीक है तो डेड़ का यह क्या है डेड़ का दूगना है आपका तीन तो डेड़ का यह दूगना हो गया तीन तो एक का दूगना कितना हो जाएगा दो एक का दुगना दो एंसर हो जाएगा चलिए एक कोश्चन यहां से रहेगा ही आपका अब देखिए यह कोश्चन देखिए कोश्चन नमबर 16 फ्री का यह कोश्चन है फ्री का नमबर आपको मिलेगा त्रिभूज ABC, AB बराबर 24 सेंटीमीटर, AC बराबर 25 सेंटीमीटर और BC बराबर 7 सेंटीमीटर एंगल B का मान पूछ रहा है यहां पे आपको केवल दो ही चीज़ देखना है 45 और 120 तो एंसर होगा ही नहीं अगर सभी भूजा बराबर है तो 60 डिगरी अगर सभी भूजा बराबर नहीं है तो यानि वो पैथा गुरस पे होगा और उसका अंसर 90 डिगरी होगा बासमझ में आ गई आपका जो एक्जाम में पूछा जाएगा केवल यही दो पैटर्न पे पूछा जाएगा या तो सब भुजा का मान बराबर रहेगा यानि 24 राता इभी 24 राता इभी 24 राता तो संभाहुत्र भुज़े जाता उसका 60 डिगरी हो जाता अगर ये नहीं है तो समझ जाईए कि वो पैथा गोरस पे है और उसका एंसर 90 डिगरी होगा आएगा ही आएगा चाहे उसके जगाँ पर कुछ भी संख्यार है अगर ये बराबर नहीं है तो आप समझ जाईए कि इसका एंसर 90 डिगरी है अगर तीनों बराबर है तो एंसर 60 डिगरी है चलिए नेक्ष्ट देखिए नेक्ष्ट कोस्चन देखिए कोस्चन नमबर 17 17 क्या कह रहा है दूरी निकालना है तो दूरी निकालना है आपको सुत्र पता होना चीए दूरी सुत्र अब हम x2 माइनस x1 का square प्लस y2 माइनस y1 का square ये आपका दूरी सुत्र है ठीक है चलिए निकालेंगे कैसे दूरी सुत्र नहीं भी याद है तो आप ध्यान में रखिए क्या करना है रूट लगा दीजिए इतना माइनस इतना फिर इतना माइनस इतना अगर आप इधर से इसको माइनस किये तो इधर से इसको भी माइनस किजिए एंसर वही आएगा आपका बना करके तो दिखाना नहीं है कि गलत पूठ हो गया उससे कोई मतलब नहीं अगर इससे इसको घटाईएगा तो आप इससे भी इसको घटाईएगा ना एकस टू एकस टू वाई टू यह हो जाएगा बात समझ में आ रही है चलिए तो आईए घटाईए पहले माइनस एक में से माइनस पांच घटाईए माइनस एक माइनस माइनस पांच स्कॉार हो गया प्लस तीन में से साथ घटाईए तीन में से साथ घटेगा तो कितना हो जाएगा माइनस चार घटा की लिखने की जुरत नहीं है अगर आप माइनस एक में से माइनस पांच घटा देते तो भी मन में घटा देते तब भी हो जाता है ना तो माइनस एक यहाइं किया हो जागा मैनस-इयह और कि इसाडलेट, सुल्ध और यहाँ पर यहां पर फंज कुछ छोफय ओर तो 32. सोला कितना हो जाएगा रूट बतीस कितना हो जाएगा बतीस अब देखिए किसका स्कौार करने के पर बतीस आ रहा है दू दूनी के चार दूनी के चार गुने दू चार दूनी के आठ हो जाएगा इसका एंसर आठ होना चाहिए इसका देखिए रूट दू का केवल दू हो ज सब्सक्राइब तिन तरीके नौ दूनी अठारा है ना तो बतीस आपको चाहिए था तो बतीस किसका आगया इसकार करके देख लीजिए क्लियर है चलिए नेक्स कोश्चन देखिए नेक्स्ट कोश्चन बिंदू दू चार और छो आठ को मिलाने वाले रेखा खंड का मध्ध बिंदू का निर्दे सांग बताईए मध्ध बिंदू मतलब बीचो बीच तो दूनों को जोड़िए एक सेक्स वाला को जोड़िए आधा कीजिए च्छार और चार का जोड़िए एक सेक्स इसका सब्सक्राइन सब्सक्राइए ऑपसिन नमबर से चले आगे देखेए कोश्चन नमबर 19 question number 19 ABC का छेत्रफल ABC का छेत्रफल आपने पढ़ा होगा क्या है निर्देसांग को आला जो फर्मूला है आपको पता है एक बटा दू X1 Y2 माइनस Y3 प्लस X2 फिर Y3 माइनस Y1 और प्लस X3 Y1 माइनस Y2 अब इसको आप क्या करिए बैठा दीजे इसको और जो एंसर आएगा ये क्या हो जागा X1 ये Y1 ये X2 ये Y2 ये X3 और ये Y3 क्लियर है आप बैठा करके इसका क्या कर सकते है आंसर ला सकते है ठीक है ये कैसे बैठेगा ये हम जब लॉग आंसर ला देखेंगे तो उसमें भी देखेंगे इसको बनाने के लिए एक सौट ट्रिक बता रहे है उस ट्रिक को देखिए क्या है सौट ट्रिक फिर हम इस पर बैठा देंगे आपको है ना चलिए ये सौट ट्रिक थोड़ा देख लेजिए आसान हो जाएगा एक्जाम के लिए क्या है सौट ट्रिक देखिए ग्राफ ये कॉडिनेट बनाईए अब ए का वैलू कितना है माइनस चार और जीरो अब B पर है 0 और 3, तो जीरो और 3 जीरो तिन रो तिन कहा होगा इधर ही होगा कहीं होगा तो यह ट्रैंगल बना की नहीं त्रिभूज बना की नहीं यह त्रिभूज का च्छे तरफल क्या होता है एक बटे दू आधार गुने उचाई ता अधार यहां से यहां तक का यानि और जिन से यहां तक का दूरी कितना हो जागा चार एक बटे दू अधार हो गया चार ये हो गया चार गुने उचाई कितना हो गया तीन तो दू दूनी के चार तीन दूनी के छो सीधा अंसर आ गया ठीक है तो आप सीधे यहां पर बैठाईएगा है ना और बैठ बैठा करके आप देख लीजेगा कितना चित्रफल आ रहा है अधार गुने उचाई पर क्लियर है अगर ऐसे नहीं बन रहा है तब फिर आप इसमें ऐसे बैठाने का कुशिस करेंगे ठीक है यहां पर बैठाईएगा तब भी आंसर आएगा ठीक है चलिए तो जल्दी से ऐगा तो कितना हो जागा 3 मौण फिला एकश्टू का मान कितना है 0 bigger यह जीड़ी है पूरा we adults किया एक इसका मॉक्षाkt गया और यहां य। तो यैंदी-एरिया क्या होगा माइनस में तो होगा नहीं ठीक है तो क्या हो जाएगा दूझ्ट की चका का बार माइनस में होगा नहीं तो क्या हो जागा एंसर चलिया रहा है बैठा के भी आप देख सकते हैं चलिए कोश्चन नंबर साथ हुए आप बनाते चलिए है ना कोश्चन नंबर आप 20 देखिए नेक्स्ट कोश्चन अब इसको रव कर दे रहा है आप स्क्रीन सॉट ले लीजिए टैन ए बराबर 4 बाई 3 तो साइन ए का वैलू निकालने के लिए कह रहा है ठीक है टैन ए बराबर कितना है 4 बटा 3 बनाईए इस तरह से त्रिभूज टैन थिटा बराबर क्या होता है भी बटा इट लूब तो पी कितना हो गया चार और बी इस वगरन लिखने की जुरत नहीं है हम इन कोश्चन नहीं बनाना है यह क्या है एक नंबर वोला है तो सिधा यह 4 है यह 3 है तो यह 4 चुके 16, 33 के 9 9, 16 कितना हो जाएगा 25, 25 का रूट कितना हो जाएगा 5 तो यह कितना हो गया 5 आगया अब कितना निकालना है साइन तो साइन क्या होता है यानि 4 बटा 5 तो इसका एंसर क्या हो जाएगा कोश्चन नमबर 21 रूट 3 सेख थिटा बराबर दू तो सेख थिटा बराबर क्या हो जाएगा दो बटा रूट 3 दो बटा रूट 3 अब दो बटा रूट 3 सेख थिटा के किस पर किस एंगल पर मान दू बटा रूट 3 होता है तो किस पर होता है 30 डिग्री पर किस पर होता है 30 ड next question क्या है question number 22 देखिए ये question के लिए आपको कुछ बनाने की जुरत नहीं है आपने पढ़ा होगा जैसी ही minus का चीन देखिए आप answer इसका 0 आख बंद करके free का number है अगर ये divide में रहता कॉसेक 31 बटा सेक 59 डिगरी अगर ये divide में रहता तो answer वन हो जाता और अगर minus में है तो answer क्या होगा 0 कैसे होगा तो cause 31 डिगरी है minus सेक को बदलिए cause times economic minus 31 डिगरी कर सकते है और foster seconds minus try please τα नहीं कैसे क्ट जाएगा बात समझ में आ गया अब चलिए question number 23 देखिए के इसलिए माइनस अबन करकर ले向 और वाँवां लेकए गा तो एक चीज किई और कह दे किस्टर अगर माली जे साइन की टीज़ी मैनस साइन 60 डिग्री रहे थी कि मार देंगे एप एक इससा करना है कि नहीं और यह दोनों को जोड़ने के बाद क्या रह है कि ये दोनों को जोड़ने के बाद 90 आए 60 30 90 चलिए एक तो फुल्फिल कर रहा है साइन मतलब उल्टा मतलब साइन 90 माइनस थिटा कॉस थिटा होता है तो साइन यहां कॉस थिटा है की नहीं ठीक है बात समझ में आई अगर यहां पर कॉस थिटा है तो यहां सेख होना चाहिए टैन है तो कॉट होना चाहिए साइन है तो कॉस होना चाहिए और ये दोनों को जोड़ने के बाद 90 होना चाहिए तब ये जा करके ये जीरो और एक वाला वैलू होगा एक अस्तम्ब की छाया की लंबाई अस्तम्ब की उचाई से एक बटा रूट तीन गुनी है मतलब यह अस्तम्ब है इसका माल लिजे यहाँ पे छाया है अब यह माल लिजे ठिटा है तो अस्तम्ब की उचाई से एक बटा रूट तीन इसका उचाई मालीजे h है तो इसका क्या हो जाएगा h बटा रूट 3 होगा की नहीं होगा अस्तम क्यों उचाई से कितना है एक बटे रूट 3 गुना है तो एक बटे रूट 3 से गुना करेंगा h में तो कितना हो जाएगा h बटे रूट 3 यानि 10 theta बराबर कितना हो जाएगा root 3 अब 10 theta का किसका value जो होता है root 3 होता है तो 60 degree का ठीक है इसका सही answer क्या हो जागा option number C 60 degree clear है चलिए question number 24 देखिए एक breathe की कितनी समांतर असपर्स रेखाए हो सकती है एक ब्रीथ की कितनी समांतर असपर्स रेखाए हो सकती है एक चीज़ ध्यान रखिए कि समांतर असपर्स रेखाएं जो होगी एक एक रेखा का एक ही और समांतर होगा है तो कितना समांतर रेखा हो सकता है दो अगर यहाँ पे है तो इसका इधर हो सकता है हो चाब है 2023 हो जाएं कि इसका क्या हो जा है कि इसका कि आप वैंटल यह यही हो जाएगा या नी दो ठीक है चलिए नेक्स कोषचिन देखिए मैं गाइंट सेंटीमेटर कि माइं पाइं त्रीजिया वाले एक ब्रीद के बिंदू P पर असपर्स रेखा PQ केंदर O से जाने वाले एक रेखा से बिंदू Q पर इस परकार मिलती है कि OQ बराबर 12 और PQ की लंबाई ग्याद कीजिए कोश्चन को आप पढ़िए ध्यान से 5 cm त्रिजिया है 5 cm त्रिजिया है और एक बिंदू P पर असपर्स रेखा PQ P पर बिंदू इस पर P है इस पर असपर्स रेखा यह असपर्स रेखा क्या हो जागा Q O से जाने वाली एक रेखा बिंदू Q पर इस परकार मिलती है केंदर O है तो यहाँ से यहाँ तक यहां से यहां तक क्या हो जाएगा मालों ओ ठीक है यहां से यहां तक ओ हो गया ठीक है अब केंदर से जो असपर्स बिंदू पर एंगल बनता हो कितना बनता है 90 डिग्री तो यह 90 हो गया यह कौन है तो ये क्या हो जागा अधार और ये क्या हो जागा कर्ण ठीक है अब ये क्या है O अब क्या रहा है O Q की लंबाई 12 ये 12 दिया हुआ है 3 जी आप 5 दिया हुआ है आपको P Q की लंबाई ग्याद करनी है तो P Q क्या है अधार तो पैथागोरस प्रमें से क्या हो जागा 12 का स्क्वाइर माइनस 5 का स्क्वाइर 12 का स्क्वाइर कितना हो जाएगा 169 और 5 का स्क्वाइर कितना हो जाएगा 25 और इसका रूट 179 माइनस 25 कितना हो जाएगा एक मिनट 12 का स्क्वाइर कितना हो जाएगा 144 12 का स्क्वाइर कितना हो जाएगा अंडर रूट 119 ठीक है अगर ओक्यू की लंबाई कहती तो इसका स्क्वाइर प्लस इसका स्क्वाइर कर देते रूट में ठीक है चलिए तो इसका सही आंसर ऑप्सान नमबर डी नेक्स्ट कोश्चन देखिए कोश्चन नमबर 26 देखिए अर्थ रिज्या वाले अर्ध ब्रीद का छेत्रफल अर्ध ब्रीद का छेत्रफल के ते लिए हो जागा एक बटा दू पाई आर इसका अंसर अप्सान नमबर बी अगर इसका परिमाप पुछता अर्ध ब्रित का परिमाप तो यहां से यहां तक क्या हो जाता टू आर और यहां से यहां तक कितना हो जाता पाई आर यहां से यहां तक आधा यानि टू पाई आर का आधा क्या हो जागा पाई आर प्लस टू आर अगर परिमाप पूछता तो पाई आर प्लस टू आर हो जाता r को common ले लोगे तो क्या हो जाएगा πाई प्लस 2 clear है चलिए next question देखिए तिरीज़ आर वाले ब्रीद के उस त्रीज़ खंड का छेतर फल निकाली है जिसका कौन p degree है तो p degree अगर है कौन तो क्या हो जाएगा p बटा 360 गुने πाई r square 2 pi r है तो नहीं होगा 2 pi r है तो नहीं होगा इसका भी आधा होगा तो यह ऐसा नहीं है पाई r square कुछ वैसे ही है अगर यहाँ पे 360 का डवल किये तो यहाँ पे उपर में भी क्या करना होगा दूसे करना होगा तो 2 pi r square बटा 720 तो 2 pi r square बटा 720 इसका सही आंसर option number d ठीक है क्या हमने कहा कि अगर p बटा 360 गुने pi r square इसका actual क्या हो जागा p बटा 360 गुने pi r square लेकिन यह कहीं नहीं है option में तो pi r square वला यह option एर यह option तो कर जाएगा क्योंकि यह 2 pi r है ठीक है तो 2 pi r square बटा 720 जो होगा वही आंसर सही हो जाएगा clear है next question देखे question number 28 question number 28 क्या कह रहा है एक घनाब का माप इतना है घनाब का विकर्ण निकालिए या फिर रूम रहेगा रूम के अंदर कोई भी सबसे लंबी लकड़ी सबसे लंबी सीड़ी लगाने के लिए सीड़ी की लंबाई क्या होगी या तो ये question पूछा जाएगा या तो घनाब का सीधे विकर्ण पूछा जाएगा अगर कुछ भी ये दोनों में से पूछा जाता है तो आप क्या करेंगे हमेशा हम विकर्ण निकालेंगे विकर्ण क्या करना है सबका square करके जोड़ देना है 6 का square कितना हो जाएगा 36 प्लस 8 का square 8 ठाई 64 प्लस 24 का square 576 ठीक है फिर अब इसको जोड़िए तो कितना हो जाएगा 6, 4, 10, 6 16 फिर 7, 6, 13 और 3, 16 17 ठीक है 5, 26 ठीक है अब ये देखिए किसका square करने पर 25 का square करने पर कितना हो जाएगा 625 तो 25 तो नहीं होगा 28 का square करेगा 28, 28, 64 वो भी नहीं होगा अब 26 का देखिए 36, 36 हो सकता है तो 26 का square करके देखिए ठीक है 26, 3 हाथ में 6 दूनी 12 12 दूनी 24 और 3, 27 अदू दूनी के 4 अदू 6 तो 666 ठीक है तो ये आ जाएगा तो इसका सही आंसर कहा जाएगा आपसन नमबर B ठीक है चलिए अब देखिए question number 29 देखिए next question क्या कह रहा है कि वर्ग अंतराल अंसंचई बारंबारता के बीच खीचे गए आलेख को क्या कहते है तो वर्ग अंतराल अंसंचई बारंबारता के बीच जो खीचे गए आलेख होती है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, तोरन, ठीक है, चलिए, अगर ये है graph, अगर इस तरह से graph downward है, ठीक है, तो ये है से अधिक प्रकार का तोरन, से अधिक प्रकार, ठीक है, ग्राफ भी दे सकता है, पुछे का से अधिक प्रकार है कि से कम प्रकार है, और अगर ये नीचे से उप से उपर तो यह हो जाएगा से कम प्रकार से कम प्रकार ठीक है यह से अधिक प्रकार का तोरण है और यह से कम प्रकार का तोरण है ठीक है चलिए question number last देखिए 30 पी पी बराबर 0.05 है यह नहीं कि प्रकार क्या हो जाएगी पी पलस एक मिनट पी पलस पी नॉट मतलब पी और पी नॉट यानि पी नहीं को जोडने पर कितना आएगा टोटल प्रक ता एक आएगा तो जब पी का मान दिया हुए 0.05 तो पी नॉट का मान क्या हो जाएगा एक माइनस पी एक माइनस पी तो अब पी का वैलू कितना हो जाएगा एक माइनस जीरो पॉइंट जीरो पाँच जीरो पॉइंट जीरो पाँच ठीक है जीरो पॉइंट जीरो पाँच तो एक मेंसे घटा ही है तो पाँच मेंसे पाँच जाएगा तो पाँच और नॉट यहां कितना हो जाएगा दस मलो नॉट पाँच जीरो दस मलो नॉट नॉट ठीक है तो ये आपके क्या है? MCQ है, ठीक है? आप हम लोग चलेंगे, Section B की तरफ, ठीक है? ठीक है? तो इस वीडियो को क्योवली यहीं तक रखते हैं, और Section B का जो पार्ट होगा, Section B, C और D, और उसके लिए हम लोग Next वीडियो में उसको देखेंगे, ठीक है? नेक्स्ट वीडियो में इसका B, C और D, जो Important Section होगा, ठीक है? आप उसको जरूर देखेंगे, है ना?